नमस्कार दोस्तों, कहानियों की दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए धर्मवीर भारती जी की कहानी सूरज का सातवां घोड़ा का दूसरा भाग लेकर आई हूँ। तो कहानी का पहला भाग चैनल पर उपलब्ध है और उसके बारे में मैं आज संक्षेप में कुछ आपको बता देना चाहती हूँ। तो कहानी के पहले भाग में हमारे जो लेखक हैं, जो एक मोहल्ले में रहते हैं और माणिक मुल्ला जी के अच्छे दोस्त हैं। माणिक मुल्ला जी कहानी का सेंट्रल किरदार हैं। तो माणिक मुल्ला जी अपनी कुछ कहानियाँ, उनकी तीन कहानियाँ हैं जिन्हें वो अपने दोस्तों को सुना रहे हैं। तो पहली कहानी में वो एक जमुना नाम की लड़की का ज़िक्र करते हैं जो उनके पड़ोस में रहती है और जमुना के साथ उनकी अच्छी दोस्ती हो जाती है। लेकिन जमुना की सगाई जो है वो tanna नाम के लड़के से टूट गई है और जमुना इस बात को लेकर के बहुत दुखी है और वो अपना दुख अपने पड़ोसी माणिक मुल्ला जी के साथ साझा भी करती है। tanna जो है वो एक बहुत ही सीधा साधा और शरीफ लड़का है, लेकिन उसके पिता महेसर दलाल बहुत ही कपटी और बुरे चरित्र वाले व्यक्ति हैं। अब माणिक मुल्ला और जमुना में अच्छी दोस्ती हो जाती है, लेकिन जैसा कि एक अक्सर प्रेम कहानियों का अंत होता है, जमुना की शादी एक अधेड़ उम्र के अमीर ज़मींदार के घर में कर दी जाती है और शादी के कुछ समय तक जब जमुना को माँ बनने का सौभाग्य नहीं मिलता है तो जमुना पीर फ़कीरों मंदिरों के चक्कर लगाती है और इस समय उसका साथ देते हैं देता है उसके घर में जो तांगे वाला होता है उसका साथ देता है। तो तांगे वाला एक दिन एक नुस्खा बताता है कि उसे घोड़े की नाल को घिस के उसकी अंगूठी बना के अपने हाथ में पहननी चाहिए। तो इस तरह से जमुना और तांगे वाले में अच्छी दोस्ती हो जाती है और एक दिन जब जमुना को पुत्र प्राप्ति होती है और उसके पति का स्वास्थ्य जो काफ़ी बीमार रहते हैं और अधेड़ उम्र के भी होते हैं और उनका देहांत हो जाता है। और फिर जमुना उस तांगे वाले को अपने घर में एक कोठरी देती है और उसके और अपना जीवन पवित्रता के साथ व्यतीत करती है। तो इस तरह से माणिक मुल्ला जी की जो पहली प्रेम कहानी है उसका अंत होता है। तो अब हम माणिक मुल्ला जी की दूसरी प्रेम कहानी को आज सुनेंगे।
माणिक मुल्ला जी बोले, जब मैं प्रेम पर आर्थिक प्रभाव की बात करता हूँ तो मेरा मतलब ये रहता है कि वास्तव में आर्थिक ढांचा हमारे मन पर इतना अजब सा प्रभाव डालता है कि मन की सारी भावनाएं उससे स्वाधीन नहीं हो पाती। और हम जैसे लोग जो ना उच्च वर्ग के हैं ना निम्न वर्ग के, उनके यहाँ रूढ़ियाँ, परंपराएं, मर्यादाएं ऐसी पुरानी और विषाक्त हैं कि कुल मिलाकर हम सभी पर ऐसा प्रभाव पड़ता है कि हम बस यंत्र मात्र रह जाते हैं।
लेकिन जो इस नैतिक विकृति से अपने को अलग रखकर भी इस तमाम व्यवस्था के विरुद्ध नहीं लड़ते, उनकी मर्यादाशीलता सिर्फ कायरता होती है, संस्कारों का अंधा अनुसरण। और ऐसे लोग भले आदमी कहलाए जाते हैं, उनकी तारीफ भी होती है, पर उनकी ज़िंदगी बेहद करुण और भयानक हो जाती है। और सबसे बड़ा दुख ये है कि वे भी अपने जीवन का ये पहलू नहीं समझते और बैल की तरह चक्कर लगाते चले जाते हैं। मसलन मैं तुम्हें tanna की कहानी सुनाऊं। tanna की याद है ना, वही महेसर दलाल का लड़का जिसकी जमुना से सगाई टूट गई थी। अकस्मात ओमकार ने रोक कर कहा, इस कहानी का शीर्षक? माणिक मुल्ला इस व्याघात से झल्ला उठे और बोले, हटाओ जी, मैं क्या किसी पत्रिका को कहानी भेज रहा हूं कि शीर्षक के झगड़े में पड़ूं? तुम लोग कहानी सुनने आए हो या शीर्षक सुनने? ये देखकर कि माणिक मुल्ला ओंकार को डांट रहे हैं, हम लोगों ने भी ओंकार को डांटना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि जब माणिक मुल्ला ने हम लोगों को डांटा तो हम लोग चुप हुए और उन्होंने अपनी कहानी प्रारंभ की। tanna के कोई भाई नहीं था, पर तीन बहनें थीं। उनमें से जो सबसे छोटी थी उसी को जन्म देने के बाद उसकी माँ गोलोक चली गई थी। रह गए पिताजी जो दलाल थे। क्योंकि बच्चे छोटे थे, उनकी देखभाल करने वाला कोई नहीं था। अतः tanna के पिता महेसर दलाल ने अपनी ये इच्छा जाहिर की कि किसी भले, भले घर की कोई दबी ढकी सुशील कन्या मिल जाए तो बच्चों का पालन पोषण हो जाए, वरना अब उन्हें क्या बुढ़ापे में कोई औरत का शौक चढ़ा है। राम राम, ऐसी बात सोचना भी नहीं चाहिए। उन्हें तो सिर्फ बच्चों की फिक्र है, वरना अब तो बचे खुचे दिन राम के भजन में और गंगा स्नान में काट देने हैं। रही tanna की माँ, सो तो देवी थी, स्वर्ग चली गई। महेसर दलाल पापी थे, सो रह गए। बच्चों का मुंह देखकर कुछ नहीं करते, वरना हरिद्वार जाकर बाबा काली कमली वाले के भंडारों में दो जून भोजन करते और लोग परलोक सुधारते। लेकिन मोहल्ले भर की बड़ी बूढ़ी औरतें कोई ऐसी सुशील कन्या ना जुटा पाई जो बच्चों का भरण पोषण कर सके। अंत में मजबूर होकर महेसर दलाल एक औरत को सेवा टहल और बच्चों के भरण पोषण के लिए ले आए। उस औरत ने आते ही पहले महेसर दलाल के आराम की सारी व्यवस्था की। उनका पलंग, बिस्तर, हुक्का चिलम ठीक किया। उसके बाद तीनों लड़कियों के चरित्र और मर्यादा की कड़ी जांच की और अंत में tanna की फिजूल खर्ची रोकने की पूरी कोशिश करने लगी। बहरहाल उसने तमाम बिखरती हुई गृहस्थी को बड़ी सावधानी से संभाल लिया। अब उसमें अगर tanna और उसकी तीन बहनों को कुछ कष्ट हुआ तो इसके लिए कोई क्या करे।
tanna की बड़ी बहन घर का काम काज, झाड़ू बुहार, चौका बर्तन किया करती। मंझली बहन जिसके दोनों पावों की हड्डियां बचपन से ही खराब हो गई थी, या तो कोने में बैठी रहती या आंगन भर में घिसल घिसल कर सभी भाई बहनों को गालियां देती रहती। सबसे छोटी बहन पंचम बनिया के यहाँ से तंबाकू, चीनी, हल्दी, मिट्टी का तेल, मंडी से अदरक, नींबू, हरी मिर्च, आलू, मूली वगैरह लाने में व्यस्त रहती थी। tanna सुबह उठकर पानी से सारा घर धोते थे, बांध से झाड़ू बांधकर घर भर का जाला पोंछते थे, हुक्का भरते थे। इतने में स्कूल का वक्त हो जाता था, लेकिन खाना इतनी जल्दी कहाँ से बन सकता था, अतः बिना खाए ही स्कूल चले जाते। स्कूल से लौटकर आने पर उन्हें फिर शाम के लिए लकड़ी चीरनी पड़ती थी, बुरादे की अंगीठी भरनी पड़ती थी, दिया बत्ती करनी पड़ती थी। और बुआ, उस औरत को सब बच्चे बुआ कहते थे, ये महेसर दलाल का हुक्म था। बुआ का बदन भी अक्सर दबाना पड़ता था, क्योंकि बेचारी काम करते करते थक जाती थी। और तब tanna चबूतरे के सामने लगी हुई म्यूनिसिपैलिटी की लालटेन के मंद मधुर प्रकाश में स्कूल का काम किया करते थे। घर में लालटेन एक ही थी और वो बुआ के कमरे में जलती बुझती रहती थी। tanna का दिल कमज़ोर था, अतः tanna अक्सर माँ की याद करके रोया करते थे और उन्हें रोता देखकर बड़ी और छोटी बहन भी रोने लगती और मंझली बहन अपने दोनों टूटे पैर पटक कर गालियां देने लगती। और दूसरे दिन वे बुआ से या बाप से शिकायत कर देती तो बुआ माथे में आलता बिंदी लगाते हुए रोती, इन कमबख्तों को मेरा खाना पीना, उठना बैठना, पहनना ओढ़ना अच्छा नहीं लगता। पानी पी पी कर कोसते रहते हैं। आखिर कौन तकलीफ है इन्हें? बड़े बड़े नवाब के लड़के ऐसे नहीं रहते जैसे tanna बाबू बुल्ला बना के पार्टी पार के छैल चिकनियों की तरह घूमते हैं। और उसके बाद महेसर दलाल को परिवार की मर्यादा कायम रखने के लिए tanna को बहुत मारना पड़ता। यहाँ तक कि tanna की पीठ पे नील उभर आती और बुखार चढ़ाता और दोनों बहनें डर के मारे उनके पास नहीं जा पाती। मंझली बहन मारे खुशी के आंगन भर में खिसलती फिरती और छोटी बहन से कहती, खूब मार पड़ी, अरे अभी क्या, राम चाहे तो एक दिन पैर टूटेंगे, कोई मुंह में दाना डालने वाला नहीं रह जाएगा। रिचल आज मेरी चोटी तो कर दे, आज खूब मार पड़ी है tanna को। इन हालतों में जमुना की माँ ने tanna को बहुत सहारा दिया। उनके यहाँ पूजा पाठ अक्सर होता रहता था और उसमें से पांच बंदर और पांच कंवारी कन्याओं को खिलाया करती थी। बंदरों में tanna और कन्याओं में उनकी बहनों को आमंत्रण मिलता था और जाते समय बुआ साफ साफ कह देती थी कि दूसरों के घर जाकर नदीदों की तरह नहीं खाना चाहिए, आधी पूड़ियाँ बचाकर ले आनी चाहिए। वे लोग यही करते, क्योंकि पूड़ी खाने से मैदा खराब हो जाता है। अतः बेचारी बुआ पूड़ियाँ अपने लिए रखकर रोटी बच्चों को खिला देती।
tanna को अक्सर किसी न किसी बहाने जमुना बुला लेती थी और अपने सामने tanna को बिठाकर खाना खिलाती थी। tanna खाते जाते और रोते जाते, क्योंकि यद्यपि जमुना उनसे छोटी थी, पर पता नहीं क्यों उसे देखते ही tanna को अपनी माँ की याद आ जाती और tanna को रोते देखकर जमुना के मन में भी ममता उमड़ पड़ती। जमुना घंटों बैठकर उनसे सुख दुख की बातें करती। होते होते ये हो गया कि tanna के लिए कोई था तो जमुना थी, और जमुना को चौबीसों घंटा अगर किसी की चिंता थी तो tanna की। अब इसी को आप प्रेम कह लें या कुछ और। जमुना की माँ से बात छिपी नहीं रही, क्योंकि अपनी उम्र में वे भी जमुना की ही रही होंगी। उन्होंने बुलाकर जमुना को बहुत समझाया और कहा कि tanna वैसे तो अच्छा लड़का है, पर नीच गोद का है और अपने खानदान में अभी तक अपने से ऊंचे गोद में ही ब्याह हुआ है। पर जब जमुना बहुत रोई और उसने तीन दिन खाना नहीं खाया तो उसकी माँ ने आधे पर तोड़कर लेने का निर्णय किया। यानी उन्होंने कहा कि अगर tanna घर जमाई बनना पसंद करे तो इस प्रस्ताव पर गौर किया जा सकता है। पर जैसा पहले कहा जा चुका है कि tanna थे ईमानदार आदमी और उन्होंने साफ कह दिया कि पिता कुछ भी हो, आखिरकार पिता है, उनकी सेवा करना उनका धर्म है, वे घर जमाई जैसी बात तो कभी सोच नहीं सकते। इस पर जमुना के घर में काफ़ी संग्राम मचा, पर अंत में जीत जमुना की माँ की रही। जब दहेज होगा तब ब्याह करेंगे, पर लड़की कंवारी रहेगी। रास्ता नहीं सूझेगा तो लड़की पीपल से ब्याह देंगे, पर नीचे गोत वालों को नहीं देंगे। जब ये बात महेश्वर दलाल तक पहुंची तो उनका खून उबल उठा। उन्होंने पूछा, कहाँ है tanna? मालूम हुआ मैच देखने गया है। और उन्होंने चीख मारकर कहा ताकि जमुना के घर तक सुनाई दे, आने दो आज हरामजादे को, खाल ना उधेड़ दी तो नाम नहीं। लकड़ी के ठूंठ को साड़ी पहनाकर नौबत बजवा के ले आऊंगा, पर उनके यहाँ मैं लड़के को ब्याह करूंगा जिनके यहाँ। और उसके बाद उन्होंने यहाँ का जो वर्णन महेश्वर दलाल ने किया उसे जाने ही दीजिए। बहरहाल बुआ ने तीन दिन तक खाना नहीं दिया और महेश्वर ने इतना मारा कि मुंह से खून निकल आया। और तीसरे दिन भूख से व्याकुल tanna छत पर गए तो जमुना की माँ ने उन्हें देखते ही छत से खिड़की बंद कर ली। जमुना छज्जे पर धोती सुखा रही थी। क्षण भर इनकी ओर देखती रही और फिर चुपचाप बिना धोती सुखाए नीचे उतर गई। tanna चुपचाप थोड़ी देर उदास खड़े रहे, फिर आंखों में आंसू भरे नीचे उतर आए। समझ गए कि उनका जमुना पर जो भी अधिकार था वे खत्म हो गया। और जैसा कहा जा चुका है कि वे ईमानदार आदमी थे, अतः उन्होंने कभी इधर का रुख भी नहीं किया। हालांकि उधर देखते ही उनकी आंखों में आंसू छलक जाते थे और लगता था जैसे गले में कोई चीज़ फंस गई है, सीने में कोई सूजा चला जा रहा है। धीरे धीरे tanna का मन पढ़ने से उचट गया और वो एफए के पहले साल में ही फेल हो गए। महेसर दलाल ने उन्हें फिर खूब मारा। उनकी मंझली बहन खुश होकर अपने लुंज पुंज पैर पटकने लगी और हालांकि tanna खूब रोए और दबी जबान में इसका विरोध भी किया, पर महेसर दलाल ने उनका पढ़ना लिखना छुड़ा दिया और आरएमएस में भर्ती करा दिया। वे स्टेशन पर डाक का काम करने लगे। उसी समय महेसर दलाल की निगाह में एक लड़की उसी समय महेसर दलाल की निगाह में एक लड़की आई जिसके बाप मर चुके थे। माँ की अकेली संतान थी। माँ की उम्र चाहे कुछ रही हो, पर देखकर ये कहना कठिन था कि माँ बेटी में कौन उन्नीस है कौन बीस। कठिनाई एक थी, लड़की इंटर के इम्तिहान में बैठ रही थी। हालांकि उम्र में tanna से बहुत छोटी थी, लेकिन मुसीबत ये थी कि उस रूपवती विधवा के पास जमीन जायदाद काफ़ी थी, ना कोई देवर ना कोई लड़का। अतः उसकी सहायता और रक्षा के ख्याल से tanna को इंटरमीडिएट पास बताकर महेसर दलाल ने उसकी लड़की से tanna की बात पक्की कर ली, मगर इस शर्त के साथ कि शादी तब होगी जब महेसर दलाल अपनी लड़की को निपटा लेंगे और तब तक लड़की पढ़ेगी नहीं। क्योंकि लड़की की ओर से भी सारा इंतजाम महेसर दलाल को करना था, अतः वे ग्यारह बारह बजे रात तक लौट पाते और कभी-कभी रात को भी वहीं रह जाना पड़ता क्योंकि लड़ाई चल रही थी और ब्लैकआउट रहता था। लड़की का घर उसी मोहल्ले की एक बस्ती में था जिसमें दोनों तरफ फाटक लगे थे, जो ब्लैकआउट में नौ बजते ही बंद हो जाते थे। बुआ ने इसका विरोध किया और नतीजा ये हुआ कि महेसर दलाल ने साफ-साफ कह दिया कि उसके घर में रहने से मोहल्ले में चारों तरफ चार आदमी चार तरह की बातें करते हैं। महेसर दलाल ठहरे इज्जतदार आदमी, उन्हें बेटे बेटियों का ब्याह निपटाना है और ये ढोल कब तक अपने गले बांधे रहेंगे। अंत में हुआ ये कि बुआ जैसे हंसती इठलाती हुई आई थी, वैसे ही रोती कलपती अपनी गठरी मुठरी बांधकर चली गई। और बाद में मालूम हुआ कि tanna की माँ के तमाम जेवर और कपड़े जो बहन की शादी के लिए रखे थे गायब हैं। इसने tanna पर एक भयानक भार ला दिया। महेसर दलाल का उन दिनों अजब हाल था। मोहल्ले में अफवाह फैल गई कि महेसर दलाल जो कुछ करते हैं वे एक साबुन बेचने वाली लड़की को दे आते हैं। tanna को घर का सारा खर्च चलाना पड़ता, ब्याह की तैयारी भी करनी पड़ती। दोपहर को एआरपी में काम करते, रात को आरएमएस में, और नतीजा ये हुआ कि उनकी आंखें धंस गई, पीठ झुक गई, रंग झुलस गया, आंखों के आगे काले धब्बे उड़ने लगे।
जैसे तैसे करके बहन की शादी निपटी। शादी में जमुना आई थी, पर tanna से बोली नहीं। एक दालान में दोनों मिले तो चुपचाप बैठे रहे। जमुना नाखून से फर्श खोदती रही और tanna तिनके से दांत खोदते रहे। यो जमुना बहुत सुंदर निकल आई थी और गुजराती जूड़ा बांधने लगी थी, लेकिन ये कहा जा चुका है कि tanna ईमानदार आदमी थे। tanna का फलदान चढ़ा तो वे और भी सजधज के साथ आई और उसने tanna से सवाल पूछा, भाभी क्या सुंदर है tanna? हाँ, tanna ने सहज भाव से बतला दिया। तो रुनते गले से बोली, मुझसे भी? tanna कुछ नहीं बोले, घबरा कर बाहर चले आए और सुबह के लिए लकड़ी चीरने लगे। tanna की शादी के बाद जमुना ने भी भाभी से काफ़ी हेल मेल बढ़ा लिया। रोज़ सुबह शाम आती, tanna से बात भी न करती, दिन भर भाभी के पास बैठी रहती। भाभी बहुत पढ़ी लिखी थी, tanna से भी ज़्यादा, और थोड़ी घमंडी भी थी। बहुत जल्दी मैके चली गई तो एक दिन जमुना आई और tanna से ऐसी ऐसी बातें करने लगी जैसी उसने कभी नहीं की थी। तो tanna ने उसके पाँव छूकर उसे समझाया कि जब तुम कैसी बातें करती हो। तो जमुना कुछ देर रोती रही और फिर फुफकारती हुई चली गई। उन्हीं दिनों मोहल्ले में एक अजब की घटना हुई। जिस साबुन वाली लड़की का नाम महेश्वर दलाल के साथ लिया जाता था, वे एक दिन मरी हुई पाई गई। उसकी लाश भी गायब थी और महेश्वर दलाल पुलिस के डर के मारे जाकर समधियाने में रहने लगे। tanna की जिंदगी अजब सी थी। पत्नी ज़्यादा पढ़ी थी, ज़्यादा धनी घर की थी, ज़्यादा रूपवती थी, हमेशा ताने दिया करती। मंझली बहन घिसल घिसल कर गालियां देती रहती, राम करे तेरे दोनों पाँव में कीड़े पड़े। अफसर ने उनको निकम्मा करार दिया और उन्हें ऐसी ड्यूटी दे दी कि हफ्ते में चार दिन और चार रातें रेल के सफ़र में बीतती, बाकी दिन हेडक्वार्टर में डांट खाते खाते। उनकी फाइल में बहुत शिकायतें लिख गई थी। उन्हीं दिनों उनके यहाँ यूनियन बनी और वे ईमानदार होने के नाते उससे अलग रहे। नतीजा ये हुआ कि अफसर भी नाराज़ और साथी भी। इस बीच में जमुना का विवाह हो गया। महेश्वर दलाल गुजर गए। पहला बच्चा होने में पत्नी मरते मरते बची और बचने के बाद वे tanna से गंदी छिपकली से भी ज़्यादा नफरत करने लगी। छोटी बहन ब्याह के काबिल हो गई थी। tanna सिर्फ इतना कर पाए कि सूख कर कांटा हो गए, कनपट्टियों के बाल सफ़ेद हो गए, झुक कर चलने लगे, दिल का दौरा पड़ने लगा, आंख से पानी आने लगा और मैदा इतना कमज़ोर हो गया कि एक कौर भी हजम नहीं होता था।
डाक ले जाती हुई एक बार रेल में तीर्थ यात्रिनी जमुना मिली। साथ में रामधन था। जमुना बड़ी ममता से पास आकर बैठ गई। उसके बच्चे ने मामा को प्रणाम किया। जमुना ने दोनों को खाना दिया। कौर तोड़ते हुए tanna की आंख में आंसू आ गए। जमुना ने कहा कि कोठी है, तांगा है, खुली आबो हवा है, आकर कुछ दिन रहो, तंदुरुस्ती संभल जाएगी। पर बेचारे tanna, नैतिकता और ईमानदारी बड़ी चीज़ होती है। लेकिन उस सफ़र से जो tanna लौटे तो फिर पड़ ही गए। महीनों बुखार आया। रोग के बारे में डॉक्टरों की मुख्तलिफ राय थी। कोई हड्डी का बुखार, कोई खून की कमी, तो कोई टीबी बता रहा था। घर का ये हाल कि एक पैसा पास नहीं। पत्नी का सारा जेवर लेकर सास अपने घर चली गई। छोटी बहन रोया करे, मंजली घिसल घिसल कर कहे, अभी क्या, अभी तो कीड़े पड़ेंगे। सिर्फ यूनियन के कुछ लोग आकर अच्छी भली सलाह दे जाते, साफ हवा में रखो, फलों का रस दो, बिस्तर रोज बदल देना। बेचारे करते ही क्या। होते होते जब नौबत यहाँ पहुंची कि उन्हें दफ्तर से खारिज कर दिया गया तो घर में फाके होने लगे। उनकी सास आकर अपनी लड़की को लिवा ले गई और बोली, जब कमर में बूता नहीं था तो भावरे क्यों फिर आई थी? और फिर यूनियन फूनियन के गुंडा आवारा आकर घर में हुड़दंग मचाते हैं। tanna की बहनें उनके सामने चाहे निकले चाहे नाचे गाएं, उनकी लड़की ये पेशा नहीं कर सकती। इधर यूनियन उनकी नौकरी के लिए लड़ रही थी और जब वे बहाल हो गए तो लोगों ने सलाह दी, दो हफ्ते के लिए चले जाएं, बाकी लोग उनका काम कर दिया करेंगे, उसके बाद फिर छुट्टी ले लेंगे। उनका तन हड्डी का ढांचा भर रह गया था। चलते हुए आप नज़दीक से पसलियों की खड़बड़ाहट तक सुन सकते थे। किसी तरह हिम्मत बांध कर गए, अफसर लोग चढ़ गए। मेल ट्रेन पर रात की ड्यूटी लगा दी, वह भी ऐन होली के दिन। रंग में भीगते हुए थर-थर कांपते हुए स्टेशन गए। सारा बदन जल रहा था। काम तो साथियों ने मिलकर कर दिया, वे चुपचाप पड़े रहे। डिब्बे में अंदर सीलन थी, बदन टूट रहा था, नसें ढीली पड़ गई। सुबह हुई, डूंडला आया, थोड़ी थोड़ी धूप निकल आई थी। वे जाकर दरवाजे के पास खड़े हो गए। गाड़ी चल दी, पांव थर-थर कांप रहे थे। सहसा इंजन के पानी की टंकी की झूलती हुई बाल्टी इनकी कनपट्टी पे लगी और फिर इन्हें होश नहीं रहा। आंख खुली तो डुंटला के रेलवे अस्पताल में थे। दोनों पांव नहीं थे, आसपास कोई नहीं, बेहद दर्द था। खून इतना निकल चुका था कि आंख से कुछ ठीक दिखाई नहीं पड़ता था। सोचा किसी को बुलाएं तो मुंह से जमुना का नाम निकला, फिर अपने बच्चे का, फिर बापू महेसर का, और फिर चुप हो गए। लोगों ने बहुत पूछा, किसे तार दे दें, क्या किया जाए, पर वे कुछ नहीं बोले। सिर्फ मरने के पहले उन्होंने अपनी दोनों कटी टांगे देखने की इच्छा प्रकट की।
और वे लाई गई तो ठीक से देख नहीं सकते थे। अतः बार बार उन्हें छूते, दबाते, उठाने की कोशिश करते और हाथ खींच लेते और थर थर कांपने लगते। पता नहीं मुझे कैसा लगा, मैं निष्कर्ष सुनने की प्रतीक्षा किए बिना चुपचाप उठकर चला गया।
तो अब माणिक मुल्ला जी अपनी चौथी कहानी सुनाने जा रहे हैं, जिसमें कहानी का किरदार है एक लड़की लिली। अब ये लड़की लिली कौन है और उनकी इस प्रेम कहानी का क्या अंत होगा, तो आइए सुनते हैं।
खिड़की पर झूलते हुए जॉर्जेट की हवा से भी हल्के पर्दे को चूमते हुए शाम की सूरज की उदास पीली किरणों ने झांक कर उस लड़की को देखा जो तकिए में मुंह छिपाए सिसक रही थी। उसकी रूखी अलकें खारे आंसू से धुले गालों को छूकर सिहर उठती थी। चंपे की कलियों सी उसकी लंबी पतली कलात्मक उंगलियां, सिसकियों से काम काम उठने वाला उसका सोन जूही सा तन, उसके गुलाब की सूखी पंखुड़ियों से होंठ, कमरे का उदास वातावरण। पता नहीं कौन सा वे दर्द था जिसकी उदास उंगलियां रह रहकर उसके व्यक्तित्व के मृणाल तंतुओं के संगीत को झकझोर रही थी। थोड़ी देर बाद वे उठी। उसकी आंखों के नीचे एक हल्की फालसाई छा थी जो सूज आई थी। बाहर सूरज की आखिरी किरणें नीम और पीपल के शिखरों पर सुनहली उदासी बिखेर रही थी। आंधी आने वाली है बेटी, चलो खाना खा लो, माँ ने दरवाजे पर से कहा। लड़की कुछ नहीं बोली, सिर्फ सिर हिला दिया। माँ कुछ नहीं बोली, इसरार भी नहीं किया। माँ की अकेली लड़की थी। घर भर में माँ और बेटी ही थी। बेटी समझो तो बेटा समझो तो बेटी की बात काटने की हिम्मत किसी में नहीं थी। माँ थोड़ी देर चुपचाप खड़ी रही, चली गई। लड़की सूनी सूनी आंखों से चुपचाप जामुनी रंग के खिलते हुए बादलों को देखती रही और उन पर धधकते हुए गुलाबों को और उन पर घिरती हुई आंधी को। कहिए जनाब। माणिक ने प्रवेश किया तो वे उठी और चुपचाप लाइट ऑन कर दी। माणिक मुल्ला ने उसकी खिन्न मनस्थिति, उसका अश्रुसिक्त मौन देखा और रुक गए। गंभीर होकर बोले, क्या हुआ लिली? कुछ नहीं, लड़की ने हंसने का प्रयास करते हुए कहा, मगर आंखें डबडबा आई। माणिक मुल्ला के पांवों के पास बैठ गई। माणिक ने उसके बूंदों से उलझी एक सूखी लट को सुलझाते हुए कहा, तो बताओगी नहीं? हम कभी छिपाते हैं तुमसे कुछ? नहीं, अब तक तो नहीं छिपाती थी, आज से छिपाने लगी हो। नहीं, कोई बात नहीं, सच मानो। लड़की ने, जिसका नाम लीला था, लिली नाम से पुकारी जाती थी, माणिक की कमीज के कांच के बटन खोलते और बंद करते हुए कहा, माणिक की हथेली अपनी सूजी पलकों पर रखकर कहा, हुआ ऐसा कि आज देवदास देखने गए थे, कम्मो भी साथ थी। खैर, उसकी समझ में आई नहीं। मुझे पता नहीं कैसा लगने लगा। माणिक, क्या होगा बताओ? अभी तो एक दिन तुम नहीं आते हो तो खाना अच्छा नहीं लगता, ना पढ़ना। फिर तो महीनों महीनों तुम्हें नहीं देख पाएंगे। सच, वैसे चाहे जितना हंसते रहो बोलते रहो, पर जहाँ इस बात का ध्यान आया कि मन को जैसे पाला मार जाता है। माणिक कुछ नहीं बोले। उनकी आंखों में एक करुण व्यथा झलक आई। वे चुपचाप बैठे रहे। आंधी आ गई थी और मेज के नीचे सिनेमा के दो आधे फटे टिकट आंधी की वजह से तमाम कमरे में घायल तितलियों के जोड़े की तरह इधर उधर उड़कर दीवारों से टकरा रहे थे। माणिक के पांवों पर टप से एक गर्म आंसू चू पड़ा और उन्होंने चौंक कर लिली की पलकों में आंसू छलक रहे थे। उन्होंने हाथ पकड़कर लिली को पास खींच लिया, उसे सामने बिठा लिया। उसके दो नन्हे उजले कबूतरों जैसे पांवों पर उंगली से धारियां खींचते हुए बोले, छी, ये सब रोना धोना हमारी लिली को शोभा नहीं देता। ये सब कमजोरी है, मन का मोह और कुछ नहीं। तुम जानती हो मेरे मन में कभी तुम्हारे लिए मोह नहीं रहा। तुम्हारे मन में मेरे लिए कभी अधिकार की भावना नहीं रही। अगर हम दोनों जीवन में एक दूसरे के निकट आए भी तो इसलिए कि हमारी अधूरी आत्माएं एक दूसरे को पूर्ण बनाएं, एक दूसरे को बल दें, प्रकाश दें, प्रेरणा दें। और दुनिया की कोई भी ताकत कभी हमसे हमारी इस पवित्रता को छीन नहीं सकती। मैं जानता हूँ तमाम जीवन में जहाँ कहीं भी रहूँगा, जिन परिस्थितियों में रहूँगा, तुम्हारा प्यार मुझे बल देता रहेगा। तुम में इतनी अस्थिरता क्यों आ रही है? इसका मतलब ये है कि पता नहीं मुझ में कौन सी कमी है, तुम्हें वे आस्था नहीं दे पा रहा।
सहसा तड़प कर दूर कहीं बिजली गिरी और लिली चौंक कर भागी और बदहवास माणिक के पास आ गिरी। दो पल तक बिजली की दिल दहला देने वाली आवाज़ गूंजती रही। लिली सहमी हुई गौरैया की तरह माणिक की बाहों के घेरे में खड़ी रही। फिर उसने आंखें खोली और झुककर माणिक के पांवों पर दो गर्म होंठ रख दिए। माणिक की आंखों में आंसू आ गए। बाहर बारिश धीमी पड़ गई थी। सिर्फ छज्जों से, खपरैलों से टप टप कर बूंदें चू रही थी। हल्के हल्के बादल अंधेरे में उड़े जा रहे थे। सुबह लिली जागी, लेकिन नहीं, जागी नहीं। लिली को रात भर नींद आई ही नहीं। उसे पता नहीं कब माँ ने खाने के लिए जगाया, उसने कब मना कर दिया, कब और किसने उसे पलंग पर लिटाया। उसे सिर्फ इतना याद है कि रात भर वे पता नहीं किसके पांवों पर सिर रखकर सोती रही। तकिया आंसुओं से भीग गया था, आंखें सूज आई थी। कम्मो सुबह ही आ गई। आज लिली को जेवर पहनाया जाने वाला था। शाम को सात बजे लोग आने वाले थे। सास तो थी नहीं, ससुर आने वाले थे। और कम्मो, जो लिली की घनिष्ठ मित्र थी, उस घर को सजाने का पूरा भार था।
लिली थी कम्मो के कंधे पर सिर रखकर इस तरह बिलखती थी कि कुछ पूछो मत। कम्मो ने काम बहुत जल्दी ही निपटा लिया, लेकिन घर में कह आई थी कि दिन भर वही रहेगी। कम्मो ठहरी घूमने फिरने वाली कामकाजी लड़की। उसे ख्याल आया कि उसे एलनगंज जाना है, वहाँ से अपनी कढ़ाई की किताबें वगैरह वापस लानी है और फिर उसे एक क्षण चैन नहीं पड़ा। उसने लिली की माँ से पूछा, जल्दी से लिली को मार पीट कर ज़बरदस्ती तैयार किया और दोनों सखियाँ चल पड़ी। बादल छाए हुए थे, बहुत ही सुहावना मौसम था। सड़कों पर जगह जगह पानी जमा था, जिनमें चिड़ियाँ नहा रही थी। एलनगंज में अपना काम निपटाकर दोनों पैदल टहलने चल दी। थोड़ी ही दूर आगे बांध था, जिसके नीचे एक पुरानी रेल की लाइन गई थी, जो अब बंद पड़ी थी। लाइनों के बीच में घास उगाई थी। बारिश के बाद घास में लाल हीरों की तरह जगमगाती हुई बीर बहुटियां रेंग रही थी। दोनों सखियां वहीं बैठ गई। एक बीर बहुटी रह रहकर उस जंग खाए हुए लोहे की लाइन को पार करने की कोशिश कर रही थी और बार बार फिसल कर गिर जाती थी। लिली थोड़ी देर उसे देखती रही और फिर बहुत उदास होकर कम्मो से बोली, कम्मो रानी, अब उस पिंजरे से निस्तार नहीं होगा। कहाँ से घूमना फिरना, कहाँ तुम? कम्मो जो एक घास की डंठल चबा रही थी, तमक कर बोली, देखो लिली घोड़ी, मेरे सामने ये आंसुआ ढरकाने की कोई फ़ायदा नहीं, समझी? हमें ये सब चोचला अच्छा नहीं लगता। दुनिया की सब लड़कियां तो पैदा होके ब्याह करती हैं, एक तुम अनोखी पैदा हुई क्या? और ब्याह के पहले सभी ये कहती हैं, ब्याह के बाद भूल जाओगी। कम्मो कमबख्त किस खेत की मूली थी। लिली कुछ नहीं बोली, खिसियानी सी हंसी हंसती। उसने चप्पल उतार दी और भीगी हुई घास पर टहलने लगी। थोड़ी देर में लिली बिल्कुल दूसरी लिली थी, हंसी की तरंगों पर धूप की तरह जगमगाने वाली। और शाम को पाँच बजे जब दोनों घर लौटी तो उनकी खिलखिलाहट से मोहल्ला हिल उठा और लिली को बहुत कस कर भूख लगाई थी। दिन भर घूमने से लिली को इतनी जोर की भूख लगाई कि आते ही उसने माँ से नाश्ता मांगा और जब अपने आप अलमारी से निकालने लगी तो माँ ने टोका, खुद खा जाएगी तो तेरे ससुर क्या खाएंगे? तो हंस के बोली, अरे उन्हें मैं बचा खुचा अपने हाथ से खिला दूंगी, पहले चख तो लूँ, नहीं तो बदनामी हो बाद में। इतने में मालूम हुआ कि लोग आ गए। छत से नाश्ता आधा छोड़कर अंदर गई। कम्मो ने उसे साड़ी पहनाई, सजाया संवारा, लेकिन उसे इतनी भूख लगी कि उन लोगों के सामने जाने से पहले वे फिर बैठ गई और खाने लगी। यहाँ तक कि कम्मो ने ज़बरदस्ती उसके सामने से तश्तरी हटा ली और खींच ले गई। दिन भर खुली हवा में घूमने से और पेट भरकर खाने से सुबह लिली के चेहरे पर जो उदासी छाई थी वे बिल्कुल गायब हो गई। उन लोगों को लड़की बहुत पसंद आई। पिछले दिन शाम को उसके जीवन में जो जलजला शुरू हुआ था वो दूसरे दिन शाम को शांत हो गया।
इतना कहकर माणिक मुल्ला बोले, और प्यारे बंधु, देखा तुम लोगों ने, खुली हवा में घूमने और सूर्यास्त के पहले खाना खाने से सभी शारीरिक और मानसिक व्याधियां शांत हो जाती हैं। अतः इससे क्या निष्कर्ष निकला? खाओ बदन बनाओ। हम लोगों ने उनके कमरे में टंगे फोटो की ओर देखते हुए एक स्वर में कहा। लेकिन माणिक मुल्ला, ये आपने नहीं बताया कि लड़की को आप कैसे जानते थे, क्यों जानते थे, कौन थी वो लड़की? अच्छा, अब आप लोग चाहते हैं कि कहानी का घटनाकाल भी 24 घंटे रखूं और उसमें से सारा महाभारत और इंसाइक्लोपीडिया भी सुनाऊं। मैं कैसे जानता था, इससे आपको क्या मतलब? हाँ, ये मैं आपको बता दूं कि ये लीला वही लड़की थी जिसका ब्याह tanna से हुआ था और उस दिन शाम को महेसर दलाल उसे देखने आने वाला था।